हेलो गाइस, अगर आपका Facebook अकाउंट भी upload your id वाली प्रॉब्लम में जा चुका है एंड आपके पास Facebook अकाउंट के नेम से कोई भी आइडेंटिटी कार्ड नहीं है, या फिर आपके पास आपके Facebook अकाउंट के नेम से आइडेंटिटी कार्ड है लेकिन आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपके Facebook अकाउंट से मैच नहीं कर रही है, तो आप लोग किस तरह से अपने Facebook अकाउंट को रिकवर कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप भी चाहते हैं अपने Facebook अकाउंट को रिकवर करना तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। एंड आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को रेड बटन दबा के सब्सक्राइब करो एंड साथ में आपको एक बेल नोटिफिकेशन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके उसे ऑल पे सेट करो ताकि आप लोगों को हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस, अब स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले जो आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ जाना है, जैसे कि मैं आ चुका हूँ। एंड उसके बाद आपको जिस भी Facebook अकाउंट के अंदर upload your id वाली प्रॉब्लम आ रही है उस Facebook अकाउंट को सिंपली किसी भी एक ब्राउजर पे लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे जो क्रोम ब्राउजर यूज कर रहा हूँ, तो चलेगा इसमें क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। एंड गाइस आप लोग देख सकते हो मेरे पास ऑलरेडी एक Facebook अकाउंट लॉगिन है जो कि upload your id वाली प्रॉब्लम में जा चुका है। गाइस मैं आपको बता दूं कि ये जो Facebook अकाउंट है मेरा नहीं है, ये मेरे एक सब्सक्राइबर का अकाउंट है जिसने हमें इंस्टाग्राम के थ्रू कॉन्टैक्ट किया था। एंड भाई का कहना है कि उनके पास जो है अकाउंट के नेम से एक आइडेंटिटी कार्ड है, लेकिन जो आइडेंटिटी कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वो Facebook अकाउंट से मैच नहीं कर रही है, जिसकी वजह से वो अपने Facebook अकाउंट को रिकवर नहीं कर पा रहे हैं। तो गाइस अगर आपके पास भी आपके Facebook अकाउंट के नेम से आइडेंटिटी कार्ड है एंड आपकी डेट ऑफ बर्थ मैच नहीं कर रही है, तो आप लोग जो है इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, या फिर आपके Facebook अकाउंट के नेम से आपके पास कोई भी आइडेंटिटी कार्ड नहीं है, या फिर आपको जो अपने Facebook अकाउंट की डेट ऑफ बर्थ नहीं पता है, तो आप लोग जो है इस कंडीशन में किस तरह से अपने Facebook अकाउंट को ओपन कर सकते हो, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे क्लियरली समझाने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पे एक न्यू टैब क्रिएट कर लेनी है, ठीक है। न्यू टैब क्रिएट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद मैं आपको जब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक देने वाला हूं, तो चलिए गाइस मैं आपको वो लिंक चेकआउट करा देता हूं। तो देख सकते हो गाइस ये वो दोनों लिंक हैं जो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूं। आपको जो इन दोनों लिंक को कॉपी करके अपने नोटपैड में कर लेना है सेव, ठीक है। एंड नोटपैड में सेव करने के बाद दोस्तों आपको जो है फर्स्ट वाले लिंक को कॉपी करना है। एंड कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको अपने ब्राउजर पर वापस से आ जाना है, ठीक है। ब्राउजर पे आने के बाद दोस्तों आपको जो इस लिंक को सर्च बार में डाल के सर्च कर देना है, ठीक है। एंड जैसे ही आप लोग जो इस लिंक को सर्च करते हो आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, चेंजिंग योर नेम, मतलब आप जो है इस फॉर्म की मदद से अपने अकाउंट का नेम चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो है नेम किस तरह से चेंज करना है, सबसे पहले आपको जो है एक रियल आइडेंटिटी कार्ड लेना होगा, ठीक है। एंड जो नेम आइडेंटिटी कार्ड में सेम नेम आपको यहाँ पे पुट कर देना है, फर्स्ट नेम में फर्स्ट नेम डालना है एंड सर नेम में सर नेम डाल देना है, ठीक है।
एंड उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में जाना है। एंड नीचे में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रीजन फॉर दिस चेंज का ऑप्शन मिलेगा, इसको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको लीगल नेम वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है भाई, क्योंकि आप जो एक डॉक्यूमेंट से नेम चेंज कर रहे हो, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे योर डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो भाई यहाँ पे आपको जो उसी आइडेंटिटी कार्ड को सिलेक्ट करना है जिसका आपने यहाँ पे नेम डाला है, ठीक है। एंड उसके बाद लास्ट में आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट ईमेल एड्रेस, तो भाई यहाँ पे आपको जो एक ईमेल दे देना है जिससे आपको जो है facebook टीम कॉन्टैक्ट कर सके एंड आपको facebook टीम कॉन्टैक्ट करके बताएगी कि आपका जो नेम है वो अपडेट कर दिया गया है। तो गाइस इन सारी चीज़ों को फिल करने के बाद में आपको जो है नीचे में एक सेंड बटन देखने को मिलेगा। इस सेंड बटन पे क्लिक करके आपको जो है इस फॉर्म को facebook टीम को सेंड कर देना है, ठीक है। facebook टीम को सेंड करने के बाद आपका जो नेम है 24 घंटे के अंदर चेंज कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं इस अकाउंट का नेम चेंज नहीं करूंगा क्योंकि भाई के पास अकाउंट के नेम से ऑलरेडी एक आइडेंटिटी कार्ड है, लेकिन भाई की जो डेट ऑफ बर्थ है वो मैच नहीं कर रही है। तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, फिर से एक न्यू टैब बनानी होगी, ठीक है। न्यू टैब बनाने के बाद दोस्तों आपको अपने अगेन नोटपैड में चले जाना है एंड यहाँ पे आपको जो अब सेकंड वाली लिंक को कॉपी करना होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं एंड कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको जो इस लिंक को सर्च बार में डाल के सर्च कर देना, ठीक है। एंड जैसे ही आप जो है इस लिंक को सर्च करोगे तो आपके सामने एक फॉर्म फिर से ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा रिक्वेस्ट आ बर्थडे चेंज, मतलब यहाँ से आप जो है अपने अकाउंट की डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हो। तो भाई यहाँ पे आपको जो सबसे पहले जो आपने आइडेंटिटी कार्ड यूज किया है नेम चेंज करने के लिए, सेम आइडेंटिटी कार्ड की डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर लेनी है, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट रीजन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो सबसे पहले क्या कहते हैं भाई की डेट ऑफ बर्थ डाल लेता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हो भाई का ये आइडेंटिटी कार्ड है एंड यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो है आप लोग चेक कर सकते हो 17/5/2005, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है इस डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देते हैं। तो जस्ट मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ 17/5/2005, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जो है डेट एंड मंथ को सिलेक्ट कर दिया है एंड ईयर भी सिलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डेट ऑफ बर्थ डाल दी है एंड उसके बाद जस्ट आपको नीचे में सेंड बटन मिल रहा है, इस सेंड बटन पे क्लिक करके इस फॉर्म को भी जो है जस्ट facebook टीम को सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद दोस्तों आपको जो 24 घंटे तक कुछ भी नहीं करना है। 24 घंटे में आपके facebook अकाउंट का name and date of birth दोनों ही अपडेट हो जाएगा। एंड उसके बाद आपको जो है अपने उस आइडेंटिटी कार्ड को जिससे आपने name and date of birth change किया है उस आइडेंटिटी कार्ड को यहाँ से सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट करने के एक घंटे के अंदर ही आपका जो अकाउंट है वो यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो गाइस आज की वीडियो में बस आपको यही चीज़ बताना चाहता था। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि उन लोगों का ये प्रॉब्लम जो है आसानी से सॉल्व हो सके। तो चलिए गाइस फिर से मिलेंगे एक और नई वीडियो में।